Hello and welcome to Allviews, मैं रंजीत सिंह आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे Anugrah Narayan Sinha जी की, जिसे Bihar vibhuti भी कहा जाता है। ये हमारे Bihar के काफ़ी बड़े लीडर रहे हैं और 18 जून को इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है। तो इसी उपलक्ष्य में हम लोग आज इनको याद करेंगे और पूरी इनकी कहानी जानेंगे। दोस्तों कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनकी अपनी कोई हिस्ट्री नहीं होती है, उनका पूरा जीवन काल किसी एक राज्य, किसी देश के सेवा में ख़त्म हो जाता है और जब आप उनकी इतिहास पढ़ेंगे तो उनका इतिहास उस देश और उस राज्य से बिल्कुल भी अलग नहीं होता है। जो जो घटनाएं उस राज्य के अंदर या देश के अंदर घटी होती हैं वही घटनाएं बस उनकी ज़िंदगी में भी चलते रहता है और वही उनका भी इतिहास होता है। तो कुछ उन्हीं जैसे लोगों में से एक है हमारे Anugrah Narayan Sinha जी, जिनका इतिहास पूरा Bihar का इतिहास ही है। यानी Bihar की इतिहास और Anugrah Narayan Sinha जी की इतिहास कुछ अलग नहीं है। तो मैं कोशिश करूंगा इनके बारे में आपको बताने की और आप मेरे साथ इस वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा इनके बारे में जानने के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों इनके बारे में समझते हैं। मैंने आपको बताया कि इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है 18 जून को। तो इनका जन्म हुआ 18 जून 1887 को औरंगाबाद Bihar में, जो कि उस वक्त बंगाल हुआ करता था। तो औरंगाबाद Bihar में इनका जन्म हुआ और उनकी अर्ली शिक्षा जो होती है, अर्ली एजुकेशन उनके गांव में ही हुई। और उसके बाद 1914 के आसपास इन्होंने हिस्ट्री में एमए किया प्रेसिडेंसी कॉलेज कोलकाता से, जो कि आज लगभग 200 साल पुरानी हो चुकी है ये यूनिवर्सिटी, काफ़ी पुरानी कॉलेज है ये। तो वहाँ से इन्होंने एमए की हिस्ट्री में और उसके बाद वो Bihar में टीचिंग करने आ गए। इन्होंने लॉयर की प्रैक्टिस की, लॉ की प्रैक्टिस की, मतलब ये लॉयर भी रहे हैं प्रोफेशन से। और उसके बाद इन्होंने freedom struggle में पार्टिसिपेट किया। तो शुरू से देखते हैं इनकी कहानी, जो मैंने बताया आपको कि जैसे ही इन्होंने अपनी अर्ली एजुकेशन Bihar में ही कंप्लीट कर ली, अपने गांव में ही, उसके बाद ये गए एमए करने के लिए कोलकाता में प्रेसिडेंसी कॉलेज से। उसके बाद वो वापस आए तो टीएनबी कॉलेज भागलपुर में टीचर की तरह, मतलब एक शिक्षक के नाते वो वहाँ पढ़ाने लगे, हिस्ट्री पढ़ाने लगे। और उसके बाद 1916 में आपको पता होगा कि पटना हाई कोर्ट खुलता है, पटना में पटना हाई कोर्ट बनाया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1915 के, के तहत। ब्रिटिशर्स ने ये अनुमति दे दी कि अब हाई कोर्ट खुलेगा पटना में भी, तो वहाँ पर ये लॉ की प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हैं। लगभग एक सालों तक लॉ की प्रैक्टिस करते हैं। उसी वक्त महात्मा गांधी जी चंपारण आते हैं, जब चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत होती है। और गांधी जी जैसे ही Bihar आते हैं, ये लोगों को आह्वान करते हैं, लोगों से, लोगों को ये बोलते हैं कि आप आइए, आप मेरे साथ जुड़िए और देश के जो freedom struggle है इसमें जुड़िए, चंपारण के फार्मर्स को आज़ादी दिलाइए, जो भी उन पर शोषण हो रहा है उससे। तो उसके लिए जितने भी जागृत लोग थे Bihar के, वो लोग गांधी जी के साथ जुड़ गए और उन्हीं में एक थे अनुराग नारायण सिन्हा जी, Anugrah Narayan Sinha जी सॉरी, जो इस freedom struggle में गांधी जी के साथ जुड़ गए और Bihar के किसानों के लिए काम करना शुरू किया। तो ये चले गए चंपारण, वहाँ पर गांधी जी से बहुत कुछ सीखा। अब ये गांधी जी को आइडियोलाइज करने लगे, गांधी जी के जो भी ये चीज़ थी उनसे सीखा, उनके आइडियोलॉजी को, उनसे लेसन्स लिए और फिर Bihar में अपनी पॉलिटिकल कैरियर शुरू की। ठीक है, इनके साथ और भी नेता हुए थे, होते थे, जैसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या फिर मजहरुल हक। ये सब लोग उसी वक्त के पॉलिटिकल लीडर्स हैं जिन्होंने Bihar के लिए काफ़ी कुछ किया। तो वहाँ पर 1917 में चंपारण सत्याग्रह में अपनी पार्टिसिपेशन दिखाई इन्होंने। उसके बाद 1920 में जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू होता है, जब देश के हर जगह हर कोने कोने में गांधी जी के आह्वान पर, ठीक है, जो ब्रिटिश के स्कूल्स होते हैं उसको बॉयकट किया जाता है, जो ब्रिटिश के कपड़े होते हैं उसको बॉयकट किया जाता है, जो दुकानें होती हैं उनको बॉयकट किया जाता है। उसी वक्त Bihar में नेशनल कॉलेज और Bihar विद्यापीठ जैसे स्कूल और कॉलेज का गठन होता है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी Bihar विद्यापीठ का गठन करते हैं, जिसके चेयरमैन बनाए जाते हैं मजहरुल हक जी और वाइस चेयरमैन बनाए जाते हैं Anugrah Narayan Sinha जी। और ये वहीं पर पढ़ाने लगते हैं Bihar विद्यापीठ में। वहाँ पर जिन बच्चों को ये पढ़ाते हैं उनमें से पहले कुछ जो विद्यार्थी होते हैं उनमें होते हैं जेपी नारायण, जयप्रकाश नारायण। जी हाँ दोस्तों, जयप्रकाश नारायण, जिन्होंने जो मॉडर्न इतिहास है, जो पोस्ट इंडिपेंड जो पोस्ट इंडिपेंडेंस इतिहास है भारत का, उसमें उनका काफ़ी बड़ा रोल रहा है। मतलब जयप्रकाश नारायण जी की कंट्रीब्यूशन इमरजेंसी के टाइम में जो रहा है उसे देश हमेशा नमन करेगा। तो वो जो सीख थी उनके अंदर, जो वो पॉलिटिकल लीडरशिप का गुण था, कहीं ना कहीं Anugrah Narayan Sinha जी की छवि थी उसमें, क्योंकि ये उनके शिष्य हुआ करते थे Bihar विद्यापीठ में। अब दोस्तों मैंने बताया 1920-21 में ये वहाँ पढ़ा रहे थे, साथ ही साथ इन्हें जिम्मेवारी दी गई कि आईएनसी की जो गया सेशन होने वाली थी दिसंबर 1922 में, उसकी पूरी तरह से ऑर्गेनाइज करने की जिम्मेवारी इन्हें दे दी गई और इन्होंने पूरी अच्छे से इस गया सेशन को ऑर्गेनाइज किया। और आपको पता है कि 1923 में स्वराज पार्टी का गठन हो गया, आईएनसी टूट गई। चितरंजन दास जी जो थे वो आईएनसी के उस समय प्रेसिडेंट थे उस समय। तो चितरंजन दास जी और मोतीलाल नेहरू जी, इन लोगों ने एक स्वराज पार्टी का गठन कर दिया। लेकिन उस सेशन को ऑर्गेनाइज करने की जो जिम्मेवारी थी वो दी गई थी Anugrah Narayan Sinha जी को, और इन्होंने अपनी जिम्मेवारी अच्छे तरीके से निभाया, जिसके फलस्वरूप इन्हें एआईसीसी का जनरल सेक्रेटरी बना दिया गया 1923 में। ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के जनरल सेक्रेटरी के पद पर इन्हें स्थापित कर दिया गया।
अब उसके बाद मैं आपको बता दूं कि उसके बाद क्या हुआ कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी पटना म्यूनिसिपैलिटी के चेयरमैन बने, तो डॉक्टर Anugrah Narayan Sinha जी को बना दिया गया वाइस चेयरमैन। और आप ये देखेंगे पूरे इतिहास में कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और डॉक्टर Anugrah Narayan Sinha और कृष्णा सिन्हा, ये तीनों लोग जो Bihar के लीडर हैं ना, इनकी आपस में काफ़ी बनती रहती थी। और ये लोग कहीं भी कोई चेयरमैन बना, कोई वाइस चेयरमैन बना, कोई सेक्रेटरी बना, मतलब हर ऑर्गेनाइजेशन को, हर कमेटी को, हर इंस्टीट्यूशन को ये लोग संभालने का काम करते थे उस वक्त। मैंने आपको बताया कि ये पटना म्यूनिसिपैलिटी के वाइस चेयरमैन बन गए, उसके बाद गया डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के ये चेयरमैन बन गए। जैसे ही गया डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के चेयरमैन बने, ये वाइस चेयरमैन के पद से, जो पटना म्यूनिसिपैलिटी के वाइस चेयरमैन थे, उस पद से इन्होंने रिजाइन कर दिया। तो 1927-28 तक ये सब होती रही। 1930 में आपको पता है कि देश में सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट शुरू किया गांधी जी ने, उसी समय सॉल्ट सत्याग्रह शुरू किया। तो आपको पता है कि अंग्रेज़ों का तो ये अक्सर होता था कि जैसे ही कोई भी बड़ा धमाका होने वाला होता था, कोई भी बड़ी आ, प्रोटेस्ट रैली होने वाली होती थी या कोई भी मूवमेंट शुरू होने वाला होता था, तो वो सारे बड़े बड़े लीडर्स को जेल में डाल देते थे। तो उसी क्रम में उन्होंने इन्हें भी, Anugrah Narayan Sinha जी को भी जेल में डाल दिया 1933 में, और लगभग 15 महीने तक ये जेल में ही रहे। जब बाहर निकले 1934 में तो देखा कि ये तो पूरी तरह से नेपाल और Bihar में भूकंप आ चुका था। काफ़ी बड़ी भूकंप आई थी दोस्तों 1934 में Bihar और नेपाल में। जो नॉर्थ Bihar है वो पूरी तरह से बर्बाद हो चुका था। तो जैसे ही ये बाहर निकले जेल से, इन्होंने इन लोगों की मदद करने के लिए, ठीक है, Bihar सेंट्रल रिलीफ कमेटी का गठन किया। लोगों को रिहेबिलाइज करने के लिए, लोगों को एक अच्छी ज़िंदगी देने के लिए जो तबाह हो चुके थे अर्थक्वेक की वजह से, तो उन लोगों की मदद करने की कोशिश की। और इस कमेटी के चेयरमैन बनाए गए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और फिर से चेयरमैन बने डॉक्टर Anugrah Narayan Sinha जी। अब 1934 के बाद 1935 में दोस्तों पता होगा आपको कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आती है। ब्रिटिशर्स ने इस एक्ट को पास कर दिया और उसमें ये कही गई थी कि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दी जाएगी और यानी राज्य में, प्रोविंसेस में अब अपने सरकार बना सकेंगे इंडियंस। तो इसी क्रम में 1936 में Bihar legislative assembly का गठन होता है और उस वक्त मैं आपको बता दूं कि सीएम नहीं पीएम कहे जाते थे, ठीक है। जो भी प्रोविंशियल वहाँ पे असेंबली होती थी उसके जो हेड थे, मुखिया होते थे, उन्हें पीएम कहा जाता था। तो पीएम जो बने Bihar legislative assembly 1936 के, उन्हें श्री कृष्ण सिन्हा उनका नाम था। और जो डेप्यूटी पीएम बने और फाइनेंस मिनिस्टर भी बने, बने उस वक्त के, वो डॉक्टर Anugrah Narayan Sinha जी बने। यानी Bihar legislative assembly का गठन होते के साथ ही डेप्यूटी पीएम और फाइनेंस मिनिस्टर का पद संभाल लिया डॉक्टर Anugrah Narayan Sinha ने। ये बेसिकली किस कंस्टिट्यूएंसी से इन्होंने लड़ा था इलेक्शन, तो ये शाहाबाद और पटना कंस्टिट्यूएंसी से इन्होंने इलेक्शन लड़ा था और श्री कृष्ण सिन्हा जी को अपॉइंट कर लिया गया था बेसिकली।
अब उसके बाद इन लोगों ने ब्रिटिशर्स से कहा कि आप जो भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको छोड़ दें, पर ब्रिटिशर ने ये बात नहीं मानी और इसी बात की वजह से ये सरकार भंग कर दी गई। पूरी तरह से दोनों आदमी ने रिजाइन कर दिया, Anugrah Narayan Sinha ने भी, श्री कृष्ण सिन्हा ने भी, और इस सरकार को ख़त्म कर दिया गया। लेकिन फिर ब्रिटिशर्स ने बात मान ली और पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ा, तो फिर से इन लोगों ने ऑफिस ज्वाइन कर लिया, यानी फिर से वो पद पर आ गए। अब 1935-36 तक चलता रहा। उन्नीस सौ उनचालीस वर्ल्ड वॉर टू शुरू होने वाला था, आपको पता होगा दोस्तों। वर्ल्ड वॉर टू जब शुरू हुआ तो ब्रिटिशर्स ये चाहती थी कि Bihar या भारत के भी जो भी सेना है, सैन्य बल है, वो पार्टिसिपेट करे वर्ल्ड वॉर में, वो यूके को सपोर्ट करे, ब्रिटेन को सपोर्ट करे, और Bihar से भी जो लोग थे, जो सेना थी, वो जाएँ। पर जो Bihar के लीडर्स थे वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहते थे, पूरा इंडिया वॉर में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहता था किसी भी तरह से, और इसी वजह से फिर से उन्होंने रिजाइन कर दिया और फिर से सरकार ये भंग हो गई। 1942 आते आते जब क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू हुआ दोस्तों, क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू हुआ, जैसे ही गांधी जी ने क्विट इंडिया मूवमेंट का शुरुआत किया तो फिर से पॉलिटिकल लीडर्स को जेल में डाला, डाला जाने लगा और ब्रिटिशर्स ने फिर से Anugrah Narayan Sinha जी को जेल में डाल दिया। 1944 में फिर ये जब बाहर आए तो देखे कि फिर से त्रासदी फैली हुई है, बंगाल फेमाइन आ चुका था 1943 में, काफ़ी रोग वोग फैल चुके थे, तो उसके लिए इन्होंने काम करने की ठानी और 1944 के बाद उन्होंने यही काम किया और लोगों को हेल्प करते रहे। अब आपको पता है कि 1946 में संविधान सभा बनाया गया भारत में, तब तक ये पता चल चुका था कि अब देश को आज़ादी दी जाएगी, लगभग एक दो साल के अंदर में आज़ादी दे दी जाएगी, और इसलिए भारत को अपना संविधान बनाने का ये आ, मतलब ब्रिटिशर ने अलाउ कर दिया कि अब आप अपने संविधान बनाइए, एक संविधान सभा का गठन कीजिए और आपके यहाँ क्या रूल्स रेगुलेशंस नियम कानून होंगे वो आप तय करें। तो ये संविधान सभा में सोलह कमेटी बनाई गई, आपको पता होगा, और काफ़ी मेंबर्स थे। तो इन सारे मेंबर्स में से एक मेंबर Anugrah Narayan Sinha जी भी थे, और यानी ये संविधान सभा यानी ये हमारे संविधान मेकर में इनकी काउंटिंग होती है Anugrah Narayan Sinha जी की। उसके बाद जैसे ही देश आज़ाद हुआ फिर से Bihar में वही सरकार बनी और Anugrah Narayan Sinha जी फिर से डेप्यूटी सीएम के पद पर बैठ गए और श्री कृष्ण सिन्हा जी सीएम के पद पर बैठ गए। उसके बाद इन लोगों ने जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान आया उन्नीस सौ इक्यावन में, उसमें काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा Anugrah Narayan Sinha जी का, और जो Bihar की एग्रीकल्चर सेक्टर थी उसको ज़बरदस्त बूस्ट दिया, क्योंकि आपको पता है फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में एग्रीकल्चर को बूस्ट देने की ही बात की गई थी और एग्रीकल्चर को काफ़ी अच्छा बूस्ट मिला Anugrah Narayan Sinha जी के नेतृत्व में। आपको मैं बता दूं कि पॉल एच एप्ले नाम के एक पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर थे, जिनको जवाहरलाल नेहरू ने ये भेजा कि आप जाइए देखिए Bihar में किस तरह की एडमिनिस्ट्रेशन व्यवस्था है, क्या हो रही है, किस तरह की डेवलपमेंट हो रही है। तो उस वक्त उन्होंने अपने रिपोर्ट में ये कहा था कि Anugrah Narayan Sinha और श्री कृष्ण नारायण सिन्हा के नेतृत्व में Bihar देश का सबसे अच्छा राज्य बन रहा है और सबसे समृद्ध और सबसे प्रगतिशील राज्य है, ऐसा कहा था उन्होंने अपने उस रिपोर्ट में। तो आप समझ सकते हैं किस तरह से Dr. Anugrah Narayan Sinha और श्री कृष्ण सिन्हा ने पूरी तरह से Bihar को अच्छे रास्ते पर लेकर के आ रहे थे, ठीक है, और ऑलमोस्ट लेकर के आ ही चुके थे। जैसे ही सेकेंड फाइव ईयर प्लान शुरू हुआ 1956 में, जिसमें इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात की गई, तो Anugrah Narayan Sinha जी के नेतृत्व में काफ़ी सारे इंडस्ट्रीज़ को यहाँ पर बुलाया गया, उन्हें यहाँ पे इंडस्ट्रीज एस्टैब्लिश करने के लिए रिक्वेस्ट किया गया और काफ़ी सारे इंडस्ट्रीज Bihar में लगे। और Anugrah Narayan Sinha जी काफ़ी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और संस्थानों के साथ बात किया उन्होंने, काफ़ी जगह वो गए, लोगों से मिले। इवन वो I L O international labour organisation, international labour organisation जो है कनाडा में, वहाँ तक भी गए, नेपाल तक पहुँचे, हर जगह अपने डेलीगेशंस लेकर के गए और लोगों को यहाँ तक Bihar तक खींच लाने की कोशिश की। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस सेकंड फाइव ईयर प्लान में ही उन्नीस सौ सत्तावन में ही इनकी देहांत हो जाती है और ये आ, इस दुनिया को छोड़कर चले जाते हैं और लोग इन्हें प्यार से Bihar vibhuti का नाम दे देते हैं। इन्हें पहले से ही Bihar vibhuti कहा जाता था, ऐसा नहीं कि इनके देहांत होने के बाद इन्हें Bihar vibhuti कहा गया, लेकिन ये Bihar vibhuti हमेशा के लिए अमर हो गया शब्द हमारे Bihar के लोगों में, Bihar के लोगों के अंदर के लिए। और इनको इन्हीं जज्बा, इन्हीं इनके नेतृत्व के लिए भारत सरकार ने इनके सौवें सालगिरह पर इस तरह के स्टैंप निकाले और एक सौ पच्चीसवें सालगिरह पर Bihar सरकार ने भी अच्छा खासा प्रोग्राम किया था। तो मैं इनके बारे में जो कुछ भी जानता था आपको बताने की कोशिश की है। Dr. Anugrah Narayan Sinha जी का मैंने जैसे ही आपको शुरुआत की थी इस लेक्चर का, मैंने बताया था कि इनका इतिहास Bihar के इतिहास से कुछ अलग नहीं है। ये उन्हीं नेताओं में से हैं जिनका इतिहास उनके कर्मों के वजह से, उनके कर्म क्षेत्र, उनके जो वर्क एरिया होते हैं, वर्क प्लेस होते हैं, उसी से रिलेटेड होते हैं। तो I hope आपको इनके बारे में समझ में आया होगा, और समझ में आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे साथ जुड़ जाइए।